Hello friends, welcome back. दोस्तों, आज जिस फिल्म की बात होगी वो मेनली एक तेलुगु फिल्म है, लेकिन फाइव इंडियन लैंग्वेजेस में डब्ड होकर पैन इंडिया रिलीज हुई। मैं बात कर रही हूँ राइटर डायरेक्टर अजय भूपति की mangalavaaram की, जो psychological supernatural horror mystery film है। आर एक्स हंड्रेड से सेंसेशनल शुरुआत करने के बाद डायरेक्टर अजय भूपति महासमुद्रम से इम्पैक्ट छोड़ने में असफल रहे, जो उनकी दूसरी फिल्म थी। उनकी तीसरी फिल्म mangalavaaram ने अपने प्रमोशनल कंटेंट से काफ़ी उम्मीदें जगाई। कई लोग उम्मीद कर रहे हैं कि ये अजय भूपति की कमबैक फिल्म होगी। अब आती हूँ मैं इसकी स्टोरी डिकोड सेक्शन में। 1996 में गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में महालक्ष्मीपुरम गांव में कुछ सस्पिशियस मौतें हुई। ये मौतें mangalavaaram यानी कि मंगलवार को होती हैं, जिसे विलेज गॉडेस का पसंदीदा दिन माना जाता है। इनफिडेलिटी के कारण दीवार पर नाम लिखे जाने के तुरंत बाद दो लोगों की मौत से पूरा गांव भयभीत हो जाता है, जबकि पूरे गांव का मानना है कि ये मौतें सुसाइड्स है। ऐसा ही माया यानी कि नंदिता श्वेता सोचती है कि ये मर्डर्स हैं। कुछ सस्पिशन अराइज होता है कि शैलजा यानी कि payal rajput, जिसकी हाल ही में डेथ हुई है, वो भूत बन गई है और इन मौतों का कारण बन रही है। क्या शैलजा का सचमुच इन मौतों से कोई रिलेशन है? माया ने इस केस को कैसे सुलझाया? आंसर्स कहानी का एसेंस बनते हैं। इसके आगे क्या होता है, क्यों होता है, सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। अब आती हूँ मैं एक्टर्स की परफॉर्मेंस और कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे। अगर हम केवल आर एक्स हंड्रेड के कुछ बोल्ड सीन्स को देखें तो कई लोग सोचेंगे कि ये एक घटिया फिल्म है जिसमें बोल्ड सीन्स के जरिए यूथ को लुभाने की कोशिश की गई है, लेकिन उन्होंने हीरोइन का किरदार निभाने का ट्रेंड सेट किया। तेलुगु सिनेमा में किसी और फिल्म डायरेक्टर ने किसी हीरोइन को इस तरह दिखाने की हिम्मत नहीं की। लोगों ने काफ़ी ट्विस्ट देखे हैं, लेकिन फिल्म में पायल का किरदार जिस तरह से सामने आया उसने कई लोगों को चौंका दिया। अजय भूपति को लीक से हटकर सोचने का क्रेडिट दिया जाना चाहिए। इतना इम्पैक्टफुल डेब्यू करने के बाद अजय भूपति ने महासमुद्रम से हेवीली डिसअपॉइंट किया। कई लोगों ने सोचा कि ये सिर्फ वन फिल्म वंडर है, लेकिन mangalavaaram से उन्होंने ये ओपिनियन बदल दी। उन्होंने हीरोइन के किरदार को अपने यूनिक और सेंसेशनल अंदाज में पेश किया।
आखिरी थर्टी मिनट्स में दिखाए गए ट्विस्ट फिल्म को दूसरे लेवल पर ले गए। हालांकि स्क्रिप्ट में कुछ खामियां हैं, लेकिन डायरेक्टर एक अलग mystery थ्रिलर देने में कामयाब रहे और फिल्म लवर्स इसे एंजॉय करेंगे। इस फिल्म के बारे में बात करते हुए अजय ने दावा किया कि उन्होंने इस फिल्म में जो टच किया उस पर इस देश में कोई डिस्कस नहीं कर पाया। फिल्म को देखकर लगता है कि वो कुछ हद तक सही है और वो बिल्कुल भी एग्जैजरेटिंग नहीं कर रहे हैं। हमें नहीं पता कि वो आर एक्स हंड्रेड में लिखी गई फीमेल लीड रोल से इंस्पायर्ड हुए या नहीं, लेकिन उन्होंने इसमें एक नया एंगल जोड़ा और पायल के किरदार को इंटरेस्टिंग तरीके से पेश किया। इस फिल्म में भी हीरोइन का रोल यूएसपी है क्योंकि कम स्क्रीन टाइम के बावजूद वो कहानी का इम्पोर्टेंट हिस्सा है। हम फ्लैशबैक पोर्शन में कुछ सीन्स को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। हम चाहते हैं कि ये जल्द ही ख़त्म हो और लोगों को वंडर होता है कि डायरेक्टर ऐसे सीन्स से ऑडियंस को कैसे कन्विंस करते हैं, लेकिन डायरेक्टर ने तुरंत सीन में अपना टैलेंट दिखाया और अब तक उठे सभी सवालों के जवाब दिए। आर एक्स हंड्रेड देखने के बाद कई लोगों ने कहा कि पायल जैसी लीड हीरोइन का रोल बहुत सी हीरोइंस नहीं कर सकती। उस फिल्म में उन्होंने बेहद बोल्ड किरदार निभाया था और mangalavaaram से उन्हें एक बार फिर ऐसा मौका मिला। फिल्म में उनका रोल और बोल्ड एक्टिंग देखकर हम चौंक जाते हैं। हमें ऐसा लग रहा है कि ये रोल सिर्फ पायल ही कर सकती थी। इस फिल्म में उन्हें अपनी एक्टिंग टैलेंट और इमोशंस को दिखाने का और भी बेहतर मौका मिला। इस फिल्म में उनकी एक्टिंग से लोग बेहद सरप्राइज्ड हैं और इसे लंबे समय तक याद रखा जाएगा। नंदिता श्वेता स्ट्रिक्ट एसआई के रोल में ठीक है, उनकी डबिंग उन्हें बिल्कुल सूट नहीं करती है। कृष्णा चैतन्य ने लिमिटेड रोल में बहुत अच्छी एक्टिंग की। प्रियदर्शी का रोल आपको सरप्राइज कर देगा और स्मॉल स्क्रीन टाइम मिलने पर भी वो आपको इम्प्रेस करते हैं। अजय घोष ने एक सीरियस फिल्म में कुछ हंसी लाई। उनके असिस्टेंट का रोल करने वाले एक्टर भी अच्छे थे। इस फिल्म में दिव्या पिल्लई ने भी अच्छी एक्टिंग की और रविंद्र विजय ने भी। mangalavaaram में हम टेक्निकल ब्रिलियंस देख सकते हैं। ajaneeshloknat mystery थ्रिलर के लिए म्यूजिक देने में मास्टर हो गए हैं। उनके म्यूजिक ने इस फिल्म के कई सीन्स को एलिवेट किया। फिल्म में मौजूद कुछ सॉन्ग्स भी अच्छे थे। कैमरामैन दाशरथी शिवेंद्र ने भी स्क्रिप्ट के लिए इम्पोर्टेंट सीन दिए।
रात के एपिसोड्स अलग दिखते हैं और सीन्स में क्वालिटी देखी जा सकती है। प्रोडक्शन वैल्यू एडिक्वेट है, डायलॉग सीन्स के साथ अच्छे से मेल खाते हैं और कोई भी कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता है कि अजय भूपति ने इस फिल्म के साथ एक स्ट्रॉन्ग कमबैक किया है। हालांकि इसका कंपैरिजन आर एक्स हंड्रेड से नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन उन्होंने एक बार फिर एक बोल्ड स्टोरी चुनी और इसे अट्रैक्टिव अंदाज में सुनाया। फिल्म आपको काफ़ी हद तक एक रेगुलर हॉरर थ्रिलर का एहसास देती है, लेकिन एंड में अनइमेजिनेबल ट्विस्ट उसकी यूनिकनेस को शोकेस करती है। अजय भूपति में डिफरेंट राइटर और गुड टेक्नीशियन की झलक इस फिल्म में देखी जा सकती है। ड्यूरेशन 143 मिनट्स, 17 नवंबर 2023 से पैन इंडिया रिलीज हुई है, मतलब हिंदी, तेलुगु, तमिल, मलयालम लैंग्वेज में नज़दीकी सिनेमा घरों में चल रही है। फाइनल सेक्शन में आती हूँ, आपको ये फिल्म देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। My verdict, bold and thrilling film है। हॉरर थ्रिलर लवर्स को ये फिल्म देख के मज़ा आ जाएगा। Thank you. तो मैं यहीं पे इस वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।